नमस्ते विद्यार्थियों, हम लोग डायरी का एक पन्ना पढ़ रहे हैं, जिसकी साहित्यिक विधा डायरी है और इसके लेखक हैं सीताराम सेक्सरिया। यह एक ऐतिहासिक डायरी है, यानी इतिहास की घटनाओं पर आधारित डायरी है। हम लोग यहाँ तक पढ़े थे कि पुलिस बड़े बड़े पार्कों तथा मैदानों को सुबह से ही घेर ली थी। क्यों घेर ली थी? क्योंकि वहाँ लोग आज 26 जनवरी 1931 को दूसरी बार स्वतंत्रता दिवस मना रहे थे, ताकि भीड़ इकट्ठी न हो और लोग स्वतंत्रता दिवस नहीं मना सके। अब आगे बढ़ने से पहले एक बात हम लोग जान लेते हैं, वो ये कि कलकत्ता वासियों ने 26 जनवरी 1931 को जो दूसरी बार वे लोग स्वतंत्रता दिवस मना रहे थे परतंत्र भारत में, सरकार को खुली चुनौती दिए थे। खुली चुनौती देकर स्वतंत्रता दिवस मना रहे थे। खुली चुनौती क्या थी? वह यह थी कि 26 जनवरी 1931 को चार बजकर चौबीस मिनट पर मोनुमेंट पर झंडा फहराया जाएगा, तिरंगा फहराया जाएगा, स्वतंत्रता की प्रतिज्ञा पढ़ी जाएगी और वह भी जुलूस की उपस्थिति में, आम आदमी की उपस्थिति में भीड़ होगी, हजारों की संख्या में लोग वहां उपस्थित होंगे। यही खुली चुनौती थी। अब जो मोनुमेंट था उसको तो पुलिस सुबह छह बजे से ही घेर ली थी। भारी संख्या में पुलिस बल तैनात कर दिए गए थे छह बजे से ही, लेकिन बावजूद इसके बहुत जगहों पर तो छह बजे से पहले यानी भोर में ही झंडा फहरा दिया गया था। लोग जहां तहां खास करके बड़े-बड़े भवन, कार्यालय और पार्कों में झंडा फहराने का प्रयास कर रहे थे। जो पहला पार्क का वर्णन आया है वह है श्रद्धानंद पार्क, जिसमें अविनाश बाबू झंडा गाड़े थे। अविनाश बाबू कौन थे? बंगाल प्रांतीय विद्यार्थी संघ के मंत्री थे। वो वहां झंडा तो गाड़ दिए, लेकिन उनके साथ जो जुलूस थी, जो लोग थे, उनको अंदर नहीं जाने दिया गया। उनके साथ मारपीट की गई, कुछ लोगों को पकड़ लिया गया और फिर मारपीट कर वहां से भगा दिया गया। उसके बाद तारा सुंदरी पार्क का वर्णन है, जिसमें हरिश्चंद्र से झंडा फहराने गए थे। ये कौन है हरिश्चंद्र से? बड़ा बाजार के कांग्रेस कमेटी के युद्ध मंत्री हैं हरिश्चंद्र सिंह, लेकिन उन्हें उन्हें तारा सुंदरी पार्क में अंदर जाने ही नहीं दिया गया। पुलिस गेट पर ही उन्हें रोक ली और वहाँ तो बहुत मार पिटाई हुई। तीन चार पुलिस के साथ झड़प कुछ ज़्यादा ही हो गई। तीन चार लोगों की सिर के सिर फट गए और बहुत लोग घायल हुए, तो भी हरिश्चंद्र सिंह झंडा नहीं फहरा सके। उसके बाद स्त्री स्त्री जो समाज थी वह अपना अपना जुलूस ले निकालने का प्रयास कर रही थी, झंडा फहराने का प्रयास कर रही थी। गुजराती सेविका संघ की ओर से भी जुलूस निकाला गया, जिसमें बहुत अधिक संख्या में लड़कियाँ लड़कियाँ थी। हालाँकि संख्या बहुत अधिक थी, इसलिए जुलूस बहुत बड़ा था, फिर भी उनमें से बहुत लड़कियों को पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया। ग्यारह बजे मारवाड़ी बालिका विद्यालय की लड़कियों ने झंडोत्सव मनाया। झंडोत्सव मनाया मतलब झंडा फहराया, अपने विद्यालय में ही झंडा फहराया। वहाँ जानकी देवी और मदालसा पहुँच चुकी थी। ये जानकी देवी और मदालसा कौन है? दो अलग अलग स्त्रियाँ हैं। देखो, महात्मा गांधी के चार पुत्र थे। जमुना लाल बजाज को महात्मा गांधी का के पाँचवें पुत्र के रूप में माना जाता है, जमुना लाल बजाज को। और जानकी देवी जमुना लाल बजाज की पत्नी है। मदालसा उनकी पुत्री है। मदालसा का पूरा नाम है मदालसा बजाज नारायण। ये लोग मारवाड़ी बालिका विद्यालय में पहुँच गई थी और लड़कियों को झंडोत्सव का अर्थ बता रही थी, हम झंडा क्यों फहरा रहे हैं और लोगों को कैसे इसमें भाग लेने के लिए प्रेरित करना है, वो सब लड़कियों को समझा रही थी। कौन कौन? जानकी देवी और मदालसा। अब उसके बाद वर्णन है लेखक। लेखक कौन? सीताराम सेक्सरिया, जो कि खुद भी इस जुलूस में शामिल थे। एक बार कलकत्ता के चारों भाग में घूमकर देखते हैं, उन्हें बहुत अच्छा लगता है। हालाँकि पुलिस बहुत अधिक संख्या में पूरे शहर में तैनात थी, लोगों पर लाठियाँ भी बरसा रही थी, बावजूद उन इसके उनको पूरे कलकत्ता का दृश्य बहुत अच्छा लगता है। क्यों? क्योंकि चारों ओर लोग झंडा फहराने के लिए, जुलूस निकालने के लिए सड़कों पर निकल रहे थे। चाहे पुलिस कितनी भी ज्यादती बरत रही थी, कितनी भी सख्ती दिखा रही थी, लेकिन लोग निकल रहे थे। इसी बात को देखकर उन्हें बहुत खुशी थी। जगह जगह लोग फ़ोटो भी ले रहे थे। लेखक कह रहा है, लेखक वर्णन कर रहा है कि वह भी फ़ोटो का पूरा प्रबंध किया था। बच्चों, फ़ोटो का बहुत महत्व होता है और खासकर ऐसे आंदोलनों में। क्यों? एक तो स्मृति का, स्मृति को या ये संभाल कर रखने में फ़ोटो मदद करता है। और उससे बड़ी बात ये थी कि जहाँ जहाँ लोग झंडा फहरा रहे थे, जुलूस निकाल रहे थे, उन पर पुलिस जो सख्ती बरत रही थी, जो मार पिटाई कर रही थी, जो गिरफ्तारियाँ हो रही थी, वो सब फ़ोटो समाचार पत्र में जाएगा और उसके माध्यम से लोगों तक पहुंचेगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस आंदोलन में सम्मिलित हो सके, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से। इसका वर्णन करने के बाद लेखक कह रहा है कि दो तीन बजते बजते पुलिस बहुत भयंकर हो गई। बहुत जो प्रमुख नेता थे उनकी गिरफ्तारियाँ शुरू हो गई, जिनमें दो प्रमुख लोगों को गिरफ़्तार किया गया, पूर्णोदास और पुरुषोत्तम राय को गिरफ़्तार कर लिया गया। चूँकि पूर्णो सुभाष चंद्र बोस जुलूस के प्रमुख थे और सुभाष चंद्र बोस के जुलूस का भार था पूर्णोदास पर, इसलिए बहुत स्ट्रेटजी के तहत पूर्णोदास को गिरफ़्तार कर लिया गया। लेकिन गिरफ्तारी से पहले ही पूर्णोदास सारा प्रबंध कर चुके थे। स्त्री समाज अपनी भूमिका में लगा हुआ था। सब जो स्त्री समाज का जो जुलूस था, वह जुलूस इकट्ठा करके नियत समय पर निश्चित जगह पर पहुँचने का के प्रयास में लगी हुई थी। जो स्त्रियों का जुलूस था, मोनुमेंट के पास सुबह में पुलिस जितनी सख्ती से पेश आ रही थी, एक बजते बजते पुलिस थोड़ी ढीली पड़ गई। अब लोगों को लगने लगा कि पुलिस बहुत सख्ती नहीं बरतेगी, लेकिन उनकी सोच, उनके जो कल्पना जो की है, वो जो पूर्वानुमान लगाए, वह सही नहीं निकला। पुलिस फिर सख्त हो गई। अब पुलिस ढीली क्यों पड़ गई थी? मेरे विचार से तो पूरी सख्ती के साथ, पूरी सख्ती के साथ जैसा मानव का स्वभाव नहीं है, वह स्वभाव बनाकर आखिर कितनी देर तक कोई रह सकता है? शायद मानव स्वभाव के कारण ही पुलिस थोड़ी ढीली पड़ी थी, लेकिन फिर वह धीरे धीरे फिर वह सख्त हो गई और जब तीन बजते बजते लोग मोनुमेंट के पास इकट्ठे होने लगे, हज़ारों की संख्या में लोग इकट्ठे होने लगे और ग्रुप बना बनाकर, टोलियाँ बना बनाकर इधर उधर घूमने लगे मैदान में, तो पुलिस फिर एक बार सख्त हो जाती है और लोगों पर डंडे बरसाने शुरू कर देती है। आज का, आज जो बात थी वह निराली थी। लेखक चारों ओर जो नवीनता देखता है, जो उत्साह देखता है, जो उमंग देखता है और लोगों में जो जज्बा देखता है, पुलिस की सख्ती के बाद भी लोग जो इस तरह से स्वतंत्रता दिवस मनाने के लिए बाहर निकल आए थे, यह सब देखकर लेखक बहुत खुश होता है और वह लिखता है, आज जो बात थी वह निराली थी। आज जैसा वह पहले कभी नहीं देखा था लोगों में उत्साह, उमंग, इसलिए उसे बहुत अच्छा लगता है। आगे वर्णन करता है कि जब से कानून भंग का काम हुआ है, कानून भंग से क्या तात्पर्य है? कानून भंग से तात्पर्य है सरकार की आज्ञा का नहीं मानना, चाहे वह असहयोग आंदोलन के रूप में हो, चाहे सविनय अवज्ञा आंदोलन के रूप में हो। जब से कानून भंग का काम हुआ है, तब से ऐस, ऐसी सभा पहले कभी नहीं हुई थी। इतने बड़े मैदान में खुली चुनौती देकर चार बजकर चौबीस मिनट पर मोनुमेंट पर झंडा फहराया जाएगा। स्वतंत्रता की घोषणा पत्र भी पढ़ी जाएगी और लोगों की उपस्थिति में। यह तो एक तरह से ओपन लड़ाई थी सरकार के साथ। पुलिस कमिश्नर का नोटिस निकल नोटिस निकल चुका था कि कुछ धाराओं के तहत कोई भी सभा नहीं हो सक, नहीं हो सकती है। जो लोग काम करने वाले थे, यानी जो नौकरी कर रहे थे सरकारी विभाग में, उनको इंस्पेक्टर के द्वारा यह नोटिस और सूचना दे दी गई थी कि कोई भी व्यक्ति जुलूस में भाग नहीं लेगा। जो लोग जुलूस में भाग लेगा वह दोषी समझा जाएगा और उस पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। और इधर काउंसिल का नोटिस था, कांग्रेस के काउंसिल की नोटिस थी कि चार बजकर चौबीस मिनट पर मोनुमेंट पर झंडा फहराया जाएगा, स्वतंत्रता की प्रतिज्ञा पढ़ी जाएगी और वह भी सर्वसाधारण की उपस्थिति में। खुला चैलेंज देकर ऐसी लड़ाई पहले कभी नहीं हुई थी। खुला चैलेंज यही है, सीधा सीधा समझिए आप लोग, समय और जगह बताकर स्वतंत्रता दिवस मनाना, और वह भी आम आदमी की भारी संख्या के सामने। यही सरकार के लिए खुला चैलेंज था। ठीक चार बजकर दस मिनट पर जब सुभाष चंद्र बोस अपनी जुलूस को लेकर आगे बढ़ रहे थे और चौरंगी के पास पहुँचे, कब? चार बजकर दस मिनट पर। चौबीस मिनट पर झंडा फहराया जाना है, दस मिनट हो चुका है। चौरंगी पर पहुँचे, चूँकि सुभाष चंद्र बोस प्रमुख नेता थे और इनके जुलूस में लोगों की संख्या बहुत अधिक थी।
इसलिए पुलिस बहुत कोशिश की रोकने की, हालाँकि सुभाष चंद्र बोस को उनके साथियों के साथ चौरंगी पर ही रोक लिया गया, लेकिन उनके साथ जो जुलूस थी वह आगे बढ़ते चली गई। उसको रोकने में पुलिस कामयाब नहीं हो सकी। हालाँकि पुलिस भयंकर रूप से लाठियाँ चला रही थी, फिर भी लोग आ, आगे बढ़ते चले गए। सुभाष, कई लोग घायल हुए, कई लोगों को गिरफ्तार किया गया। सुभाष चंद्र बोस को भी लाठियाँ लगी, उनके सिर से भी खून निकल रहा था, लेकिन वे वंदे मातरम बोलते हुए आगे बढ़ते चले जा रहे थे। हालाँकि ज्योतिर्मय गांगुली जो उनके साथी थे, पुलिस के सामने से उन्हें हट जाने के लिए कहा ताकि थोड़ा रुककर फिर आगे बढ़ा जाए, हमें सफलता चाहिए, हमें पुलिस से ज़्यादा उलझना नहीं है। ले बावजूद इसके सुभाष चंद्र बोस नहीं रुके, वे कहे हमें आगे बढ़ना है और वंदे मातरम बोलते हुए आगे बढ़ रहे थे। यह सब लेखक अपनी आँखों से देखा था। पुलिस भयानक रूप से लाठियाँ चला रही थी और इसी में क्षितीश चटर्जी को भी लाठियाँ लगी, जिनसे उनका सिर फट गया और खून इतना अधिक निकल रहा था कि लेखक वर्णन कर रहा है। वर्णन क्या किया है कि उनकी सिर देखकर, सिर से निकलते खून को देखकर आँखें मिच जाती थी। आँखें मिच जाती थी यानी आँखें बंद हो जाती थी अपने आप खून को देखकर। इधर ये हालत थी, पुलिस जुल, जुलूस को नियंत्रित करने में लगी हुई थी, उसे हटाने में लगी हुई थी और उधर स्त्रियाँ, स्त्रियों का जो जुलूस था वह मोन्यूमेंट की सीढ़ियों पर से होते हुए मोन्यूमेंट पर पहुँच जाता है, झंडा फहरा दिया जाता है, स्वतंत्रता की प्रतिज्ञा भी पढ़ दी जाती है हजारों लोगों की उपस्थिति में, और स्त्रियाँ बहुत बड़ी संख्या में पहुँची हुई थी। जुलूस का बहुत बड़ा भाग पहुँच गया मोन्यूमेंट के पास और चार बजकर चौबीस मिनट पर झंडा भी फहराया गया, स्वतंत्रता की प्रतिज्ञा भी पढ़ी गई, वह भी आम लोगों की उपस्थिति में। जो भी वॉलंटियर्स वहां गए थे, चाहे लाठियां चाहे पुलिस कितनी भी भयंकर रूप से लाठियां क्यों नहीं चला रही थी, लेकिन जो वॉलंटियर्स थे वे अपने जगह से हिलते नहीं थे। इस तरह से कलकत्ता में 26 जनवरी 1931 को जो जब देश में दूसरी बार स्वतंत्रता दिवस मनाया जा रहा था, तो कलकत्ता वासियों ने इस तरह से स्वतंत्रता दिवस मनाया। अब इसके बाद जो वर्णन है वह अगली कक्षा में पढ़ेंगे, जिसमें झंडा फहराने के बाद जिस तरह से और लोगों को के साथ व्यवहार किया गया, पुलिस जिस तरह से गिरफ्तारी की, जिस तरह से लोगों को लॉकअप में भेजा गया, उसका वर्णन है जिसे हम लोग अगली कक्षा में पढ़ेंगे। धन्यवाद बच्चों।